Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 23। Jasmine allows 4% discount on the marked price of her goods and still earns a profit of 20%. What is the cost price of a shirt for her marked at rupees 850? तो कह रहा है कि जास्मिन जो है अलाउ करती है 4% discount on her on the marked price, marked price पे जो है डिस्काउंट देती है 4% का अपने सामान पर, और स्टिल फिर भी उसे क्या होता है, फ़ायदा होता है, मतलब कि कमाती है, Profit कितना, 20%। तो कह रहा है कि what is the cost price, cost price of a shirt. तो शर्ट का क्या होगा कॉस्ट प्राइस, यदि वो शर्ट जो है मार्क्ड है एट रुपीज़ 850, मतलब कि एमपी दे दिया है, मार्क्ड प्राइस दे दिया है उस शर्ट का 850 रुपीज़, तो बताना है कि कितना होगा कॉस्ट प्राइस। तो यहाँ पर हम बना लेते हैं फ्लो चार्ट, सीपी है, उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा एमपी और उसके बाद हो जाएगा एसपी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मार्क्ड प्राइस दिया हुआ है कितना, 850 रुपीज़, यहाँ लिख दीजिए 850 रुपीज़। और क्या दिया हुआ है, 4% डिस्काउंट दिया हुआ है। तो डिस्काउंट जो है हमेशा यूज होता है एमपी पर, तो एमपी पर डिस्काउंट देते हैं तो एसपी निकलता है, ठीक है, सेलिंग प्राइस। तो ये हो गया 4% का डिस्काउंट, ठीक है। उसके बाद Profit हो रहा है 20% का, तो Profit जब भी होता है तो सीपी और एसपी के बीच में होता है, ये हमेशा याद रखिए। Profit परसेंट हो या Loss परसेंट हो, हमेशा सीपी और एसपी के बीच में होता है। तो ये हो गया profit percent equal to 20%, okay. अब करना क्या है, हमें बताना है कि सीपी क्या होगा शर्ट का। चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पर इस फ्लो चार्ट में आपको देख कर देखकर लग रहा होगा कि कैसे करेंगे। देखिए एमपी दे दिया है और डिस्काउंट परसेंट दे दिया है। एमपी आपका है यहाँ पर 850 रुपीज़ और जो डिस्काउंट है वो है आपका 4%। तो आप एसपी निकाल सकते हैं यहाँ पर आसानी से, ठीक है। एसपी निकलने के बाद आपका Profit परसेंट भी दिया हुआ है तो सीपी निकल सकता है। तो यही हम तरीका अपनाएंगे, ऐसे करके मूव करते जाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर निकाल लेते हैं, since SP of the shirt is given by, इतना इक्वल टू होता है एमपी मल्टीप्लाइड बाय, देखिए यही फार्मूला होता है एमपी, एसपी और डिस्काउंट परसेंट में। एमपी माइनस करेंगे, 100 माइनस करेंगे यहाँ पर डिस्काउंट परसेंट, discount percent upon hundred, ठीक है। तो यहाँ पर एमपी कितना है, ये रहा एमपी 850, यहाँ यूज कर लेंगे 850 इंटू 100 में से माइनस करेंगे discount percent 4% upon 100, तो ये हो जाएगा 850 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ हो जाएगा 96 अपान 100, जीरो जीरो कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे टू फाइव, फाइव टू जा टेन एंड फाइव वन जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, टू वन जा टू और यहाँ पे हो जाएगा टू फोर जा एट एंड टू एट जा सिक्सटीन, सेवनटीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे यहाँ पर तो क्या मिलेगा, सेवनटीन एट जा वन हंड्रेड थर्टी सिक्स होता है तो सिक्स लिख लेंगे, थर्टीन कैरी ओवर हो जाएगा, सेवनटीन फोर जा sixty eight, sixty eight and seventy one हो जाएगा, एट्टी वन हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा एट हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़। हमारा निकल गया SP of the shirt is equal to इतना, ठीक है। अब एसपी निकल गया तो हम निकाल सकते हैं सीपी, क्योंकि Profit परसेंट दिया हुआ है। तो given that profit percent is equal to 20%, okay, इसलिए क्या हो जाएगा यहाँ पर सीपी बराबर, सीपी बराबर हो जाएगा SP, SP multiplied by 100 upon 100 plus profit percent. यह फॉर्मूला जानते होंगे। और एसपी आपका दिया हुआ है 816 इंटू ये हो जाएगा 100 अपान 100 प्लस Profit परसेंट, मतलब कितना हुआ 20%। अब यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे तो 816 मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा 100 अपान ये हो जाएगा 120, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और ट्वेल्व से कटाएंगे यहाँ पर क्या मिलेगा, ओके यहाँ पे ट्वेल्व से कटाएंगे तो मिलेगा हमें, ट्वेल्व, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू और सेवेंटी टू कितना बचा एट नाइन हो गया, नाइन्टी सिक्स, एट आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। मतलब आ जाएगा यहाँ मल्टीप्लाई करने पे सिक्स हंड्रेड एट्टी, क्योंकि यहाँ जीरो बचा हुआ है एक, तो सिक्स एट जीरो रुपीज़ हो जाएगा। तो फाइनली हमारा जो सीपी निकल गया, CP of the shirt six hundred eighty आ गया। तो पूछा है कि what is the cost price of a shirt, तो लिख देंगे hence the cost price of the shirt.
is equal to six hundred eighty rupees and this is your final answer. Hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो यदि आपको कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। मैं पर्सनल गारंटी मेरी है कि मैं ज़रूर रिप्लाई करूंगा। और यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यदि आप ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं, किए हुए हैं, thank you so much for watching, bye.